Hi friend, welcome back to my channel. Friend, इस वीडियो में मैं आपको मोबाइल में टाइम फॉर्मेट चेंज करने का तरीका बताऊंगा। अगर आपके मोबाइल में टाइम फॉर्मेट 24 आवर पर सेट है और आपने उसको 12 आवर पर कन्वर्ट करना है तो फ्रेंड इस वीडियो को लास्ट तक देखना। इस वीडियो में आपको इसका पूरा तरीका बताऊंगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड, मोबाइल में टाइम फॉर्मेट चेंज करने के लिए सबसे पहले आपने अपने मोबाइल में सेटिंग ओपन कर लेना है। मोबाइल सेटिंग ओपन करने के बाद देन फ्रेंड यहाँ पर मोबाइल सेटिंग में सर्च गए तो आपने सेटिंग में सर्च करें टाइम। सिंपल आपने लिखना है टाइम। सो फ्रेंड जब आप टाइम लिखे यहाँ पर आपके सामने जाएगी time, date and time. Simple date and time पर टैप करें। फ्रेंड जब आप डेट सेटिंग ओपन करें डेट एंड टाइम का, यहाँ पर डेट एंड टाइम में सेटिंग में यहाँ पर नीचे ऑप्शन गए टाइम फॉर्मेट, आपने डेट एंड टाइम में टाइम फॉर्मेट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएगी, ट्वेल्व आवर ट्वेंटी फोर आवर। तो आपने सिंपल ट्वेल्व आवर पर ट्वेल्व आवर को सेलेक्ट करना है। सो फ्रेंड आप देख सकते हैं जब आप ट्वेल्व आवर सेलेक्ट करें यहाँ पर आप, आपका टाइम चेंज हो जाएगी। सो फ्रेंड सिंपल आपने अपने मोबाइल सेटिंग में टाइम सर्च करना है। यहाँ पर टाइम सर्च करें और यहाँ पर डेट एंड टाइम आ जाएगी और आपने टाइम फॉर्मेट को ट्वेल्व आवर को सेलेक्ट करना है। सो फ्रेंड आप इस तरीके से रेडमी मोबाइल में कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई दूसरा रियलमी मोबाइल है तो इसमें भी सेम सेटिंग है। सम सिंपल यहाँ पर अपने मोबाइल में रियलमी मोबाइल में सेटिंग ओपन करें और सेटिंग में सर्च करें। सेटिंग में सर्च करें आपने टाइम, आपने लिखना है सेटिंग में, यहाँ पर आपके सामने आ जाएगी time zone, time format. So friend आपने सिंपल टाइम फॉर्मेट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यूज़ 24 आवर फॉर्मेट, ये ऑन होगी तो आपने 12 आवर को यहाँ पर इसको ऑफ करना है रियलमी मोबाइल में, तो आपका टाइम यहाँ पर ट्वेल्व आवर पर फॉर्मेट पर कन्वर्ट हो जाएगी। इस, इस तरीके से मेरे पास अब सैमसंग फ़ोन है, इसमें भी मैं आपको दिखाता हूँ कि आपने कैसे करना है। यहाँ पर सैमसंग फ़ोन में भी अपनी मोबाइल सेटिंग ओपन करें और सेटिंग में सर्च करें टाइम, डेट एंड टाइम आ जाएगी। Date and time setting open करें, यहाँ पर होगी टाइम फॉर्मेट, तो आपने इसको ऑफ करना है। यूज़ 24 आवर फॉर्मेट ये ऑन होगी तो आपने 24 आवर को 12 पर कन्वर्ट करना है। आप करें इसको तो आपके मोबाइल में टाइम फॉर्मेट चेंज हो जाएगी। सो फ्रेंड मैंने आपको मैं आपको तीन मोबाइल में दिखा दिया, सैमसंग, रियलमी, रेडमी में दिखा दिया। आप इस तरीके से अपने मोबाइल में टाइम फॉर्मेट चेंज कर सकते हो। ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें।